Hello everyone, welcome back to my channel. आज हम बनाएंगे rasmalai. और rasmalai बनाने का ऐसा तरीका आपने पहले कभी नहीं देखा होगा। बिना मेहनत के, बिना हाथ गंदे किए हुए प्रेशर cooker में हम आज rasmalai बनाएंगे। और सबसे स्पेशल बात है कि हमारे हाथ भी गंदे नहीं होंगे जब हम पनीर को मैश करेंगे। तो ये देखिए कितनी स्पंजी बनी है ये rasmalai. और अब मैं आपको इसे कट करके दिखा रही हूँ। इसका टेक्सचर देखिए आप। और इस rasmalai की रेसिपी में ना तो हमने मैदा मिलाया है और ना ही सूजी, केवल दूध से हमने ये rasmalai बनाई है। आप देख सकते हैं इसका टेक्सचर। तो देर ना करते हुए चलिए शुरू करते हैं रेसिपी। और रेसिपी स्टार्ट करने से पहले अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो वीडियो के नीचे जो सब्सक्राइब बटन है उस पर क्लिक कर दें और अब जो बेल बटन आएगा उस पर भी क्लिक कर दें, मेरी नई रेसिपीज़ की नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो चलिए शुरू करते हैं रेसिपी। इस स्पेशल rasmalai को बनाने के लिए हम लेंगे यहाँ पे वन एंड हाफ के जी मिल्क। ये रो मिल्क है और इसे हम गैस पर रख देंगे गर्म होने के लिए। और दूसरी तरफ मैंने एक कप में दो चम्मच नींबू का रस लिया है और दो ही चम्मच हम इसमें पानी मिलाएंगे। और अब हम दूध का पनीर बनाएंगे। तो वन एंड हाफ के जी मिल्क में मैंने दो बड़े नींबू का रस लिया है और अगर आपका दूध नहीं फटे तो आप थोड़ा सा नींबू का रस और भी ऐड कर सकते हैं। तो दूध में बॉईल आ चुका है और अब हम इसमें धीरे धीरे करके नींबू का रस मिलाएंगे। तो हमें धीरे धीरे ही नींबू का रस मिलाना है। पनीर बनाने की एक और रेसिपी मैं आपके साथ शेयर कर चुकी हूँ। तो घर पर किस तरीके से सॉफ्ट और स्पंजी पनीर बना सकते हैं डेयरी के जैसा, उसकी वीडियो मैंने पहले से ही आपके साथ शेयर कर चुकी हूँ। तो पूरी डिटेल देखने के लिए आप उस रेसिपी को देख सकते हैं। और ये देखिए धीरे धीरे करके मैंने इसमें नींबू का रस मिलाया है, लेकिन ये दो नींबू से नहीं फटा था तो मैंने इसमें थोड़ा सा रस और भी ऐड किया था। और ये दूध फट चुका है अब।
तो ये पनीर अच्छे से बन चुका है। अब हम इसे छान लेते हैं। तो मैंने एक स्ट्रेनर लिया है और एक कॉटन क्लॉथ लिया है और इस पर हम इस पनीर को छान लेंगे। और छानने के बाद हम इस पनीर पर ऊपर से पानी ना डालकर इसे हम पानी में डिप करेंगे। तो ये देखिए इस तरीके से हम इसे ठंडे पानी में डिप करेंगे। तो आप इसे दो बार ज़रूर पानी से अच्छे से वॉश कीजिए। तो इस तरीके से हम इसे पानी में डिप करके अच्छे से वॉश कर लेंगे। और पानी में दो बार धोने के बाद अब हम इस पनीर का सारा पानी स्क्वीज करेंगे। तो कपड़े को हम इस तरीके से टाइटली पकड़ेंगे और इसका सारा पानी स्क्वीज कर देते हैं।
और अब हम पनीर को दो से तीन घंटे के लिए हैंग करके रखेंगे, जिससे कि पनीर का एक्सेस वाटर निकल जाएगा और इसमें थोड़ा सा मॉइस्चर बाकी रहना चाहिए तो हम पनीर को सिर्फ दो या तीन घंटे के लिए ही हैंग करेंगे। और अब हम बनाएंगे इंस्टेंट रबड़ी। तो ये रबड़ी भी 10 मिनट में बन कर के तैयार हो जाएगी। तो मैंने यहाँ पे दो गिलास दूध लिया है और दूध को हम मीडियम फ्लेम पर पकाएंगे। वन फोर्थ होने तक हमें दूध को पकाना है। और ये देखिए पाँच मिनट के बाद दूध काफ़ी थिक हो गया है। तो अब हम इसमें मिलाएंगे मलाई। मलाई मिलाने से दूध जल्दी थिक हो जाएगा। और ये देखिए मैंने मलाई को ऐड कर दिया है और मलाई मिलाने के बाद अब हम इसे पाँच मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पर और पकाएंगे। अब हम इसमें मिलाएंगे ड्राई फ्रूट्स और वन फोर्थ टीस्पून मैंने इसमें इलायची पाउडर मिलाया है। और इसी के साथ मैंने इसमें थोड़े से बादाम मिलाए हैं। इसे हम अच्छे से मिक्स करेंगे। और देखिए दूध थिक हो गया है। अब हम इसमें मिलाएंगे वन टेबलस्पून चीनी। तो चीनी आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर लीजिए। और चीनी मिलाने के बाद हम इसे थोड़ा और थिक करेंगे। तो कंटिन्यू हमें इसे चलाते रहना है ताकि दूध नीचे चिपके ना। और अब मैंने इसमें मिलाया है वन टेबलस्पून केसर मिला हुआ दूध। तो रबड़ी में केसर की खुशबू बहुत अच्छी लगती है, आप इसे ज़रूर मिलाएं, नहीं तो आप इसमें फूड कलर भी ऐड कर सकते हैं। और ये देखिए दस मिनट तक हमने लगातार मीडियम फ्लेम पर दूध को पकाया है और ये दूध काफ़ी ज़्यादा थिक हो गया है और ये रबड़ी बन कर के तैयार है। तो अब हम इसे ठंडा होने के लिए रखेंगे। और अब हम बना लेते हैं rasmalai. Rasmalai बनाने के लिए हमने ये पनीर को हैंग किया था जो हम ले आएंगे। और ये देखिए ये पनीर काफ़ी ज़्यादा गीला है अभी, इसमें अभी बहुत मॉइस्चर है। तो अब हम इसे मैश करेंगे। तो मैश करने के लिए आप इसे हाथ से भी मैश कर सकते हैं पंद्रह से बीस मिनट तक, और नहीं तो आप इसमें मिक्सर ग्राइंडर ले लीजिए। और मिक्सर ग्राइंडर में अब हम इसे एक मिनट के लिए ग्राइंड करेंगे, यानी कि एक मिनट के लिए हम इसे मिक्सर में पीसेंगे। तो मैंने सारी पनीर को डाल दिया है और अब हम इसे मिक्सर में डालकर स्मूथ कर लेंगे। तो मैंने स्टील का ही प्लेट यूज़ किया है ताकि अगर जो पनीर चिपकेगी वो हम आसानी से उतार लेंगे। तो आप देख सकते हैं पनीर बिल्कुल भी नहीं चिपका है। और अब हम इसे निकाल लेते हैं। मिक्सर में पीसने से ये काफ़ी ज़्यादा स्मूथ हो गया है और हमारी काफ़ी मेहनत बच गई है। और अब हम इसे तीन से चार मिनट के लिए हाथ से मैश करेंगे और उससे पहले हम प्रेशर cooker में शुगर सिरप को बनाएंगे। तो ये आज मैं rasmalai प्रेशर cooker में बनाने वाली हूँ। और ये देखिए मैंने आधा कप चीनी डाली है और पाँच गुना हम पानी डालेंगे।
तो पानी की क्वांटिटी प्रेशर cooker के साइज़ के अकॉर्डिंग ज़रूर डालिए, यानी कि पानी हमें कम नहीं डालना है, वरना rasmalai अच्छे से नहीं पक पाएगी, वो अंदर से कच्ची रह जाएगी। तो अब हम पनीर को मैश करेंगे। तो मैंने यहाँ पे स्पैचुला का यूज़ किया है, आप इसे हाथ से भी मैश कर सकते हैं।
आप इसे तीन से चार मिनट के लिए हाथ से भी मैश कर सकते हैं या फिर स्पैचुला या कोई स्पून ले सकते हैं। इस पर आप घी लगा लीजिए जिससे कि पनीर इनके चिपकेगा नहीं।
और ये देखिए, बहुत कम मेहनत में हमने पनीर को अच्छे से मैश कर लिया है। और अब हम इसके बॉल्स बनाएंगे। तो ये जो पनीर है इसके हम बॉल्स बनाएंगे। तो इसे बनाने का भी एक तरीका है। तो सबसे पहले हम हाथों के घी लगाएंगे और इसे हम दो पोर्शन में डिवाइड करेंगे। और अब हम इसकी छोटी-छोटी बॉल्स बनाएंगे। तो ये देखिए, हम पनीर को इक्वल पार्ट्स में डिवाइड कर लेते हैं। और ये देखिए, इसमें मैंने नौ पीसेस बनाए हैं। और अब हम हाथ से प्रेस करते हुए इसकी बॉल्स बना लेंगे। तो बिल्कुल हल्के हाथों से हम इसकी बॉल्स बनाएंगे। और ये देख सकते हैं आप, हाथों को बीच में हमने इस बॉल को दबाया नहीं है, हमें इसे बिल्कुल भी दबाना नहीं है। और अब देखिए, सेकंड बॉल्स मैं आपको दिखाती हूँ। तो rasmalai बनाने के लिए ये स्टेप बहुत ही इम्पोर्टेंट है। आप इसे दबाकर इसकी बॉल नहीं बनाए, बस हल्के हाथों से ही हमें इसकी बॉल बनानी है। और इसे मैंने शेप नहीं दिया है क्योंकि जब हम इसे प्रेशर cooker में डालेंगे तो ये अपने आप शेप ले लेगा। तो ये देखिए, मैंने बॉल तो बना करके रेडी कर ली है, लेकिन आप ये देखिएगा कि इनमें कोई भी क्रैक्स ना हो। अगर क्रैक्स हुए तो बॉल्स फट सकती है प्रेशर cooker में। आप देख सकते हैं कितनी स्मूथ बनी है ये। तो सारी बॉल्स को मैंने बना करके तैयार कर लिया है और प्रेशर cooker में भी बॉयल आ चुका है। तो अब हम सारी बॉल्स को डाल देते हैं। और अब हम प्रेशर cooker में हाई फ्लेम पर हम इसकी एक विशल दिलाएंगे। और हाई फ्लेम पर एक विशल आने के बाद पाँच मिनट के लिए हम इसे लो फ्लेम पर ही पकाएंगे। और अब हम लिड, तो प्रेशर cooker की लिड को बंद कर देते हैं। और ये देखिए, हाई फ्लेम पर हम एक विशल दिलाएंगे। और ये देखिए, प्रेशर cooker में विशल आ चुकी है। तो अब हम फ्लेम को लो कर देंगे और पाँच मिनट के लिए हम rasmalai ऐसे ही पकने देंगे। और पाँच मिनट के बाद जब प्रेशर cooker का स्टीम अपने आप रिलीज़ होगा तभी हम प्रेशर cooker को ओपन करेंगे।
तो ये देखिए स्टीम सारी निकल चुकी है और मैंने प्रेशर cooker को खोल दिया है और आप देख सकते हैं हम हमने प्रेशर cooker में बॉल्स डाली थी और ये देखिए rasmalai ने अपना शेप ले लिया है। और अगर आप इसे कढ़ाई में बनाएंगे तो इन्हें शेप देना होगा और हमने प्रेशर cooker में बनाया है इसलिए ये फ्लैट हो चुकी हैं। और अब हम इसे एक बाउल में निकाल लेते हैं ठंडा होने के लिए और इसमें तुरंत ही हम आइस क्यूब्स डालेंगे जिससे कि ये काफ़ी ज़्यादा स्पंजी होंगी। आइस क्यूब्स डालने के बाद हम इसे दो घंटे के लिए फ्रिज में रखेंगे और दो घंटे के बाद मैं आपको दिखाती हूँ। और अब मैं इसे आपको कट करके दिखाती हूँ। आप देख सकते हैं कितनी ज़्यादा सॉफ्ट बनी है ये। मेरी इस rasmalai की रेसिपी से रिलेटेड आपका जो भी कोई क्वेश्चन हो तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। आपका जो भी कोई डाउट हो आप रेसिपी ट्राई करने से पहले क्लियर कर सकते हैं। I hope आपको ये रेसिपी ज़रूर पसंद आएगी क्योंकि इसमें हमें बहुत कम टाइम लगा है और बहुत ही कम मेहनत लगी है। तो अब मैं इसे आपको कट करके दिखाती हूँ इसका अंदर का टेक्सचर कैसा है। ये देखिए, ये देख सकते हैं आप इसका टेक्सचर, इसकी लेयर्स आपको दिख रही होंगी। आइस क्यूब्स डालने के बाद ये देखिए काफ़ी ज़्यादा स्पंजी हो चुकी है। तो अब हम इस पर डाल लेते हैं रबड़ी। तो रबड़ी की जो क्वांटिटी है मैंने पाँच rasmalai के लिए ही तैयार की है। और रबड़ी डालने के बाद आप इसे फ्रिज में रख सकते हैं एक घंटे के लिए ताकि ये रबड़ी को सोक कर ले। आप इसे तुरंत भी सर्व कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें ऐसी ही और रेसिपीज़ को देखने के लिए। Thank you for watching.